तो आज मैं बनाने जारी हूँ अम्रूद का चांट जो की चटपटा खाने में बहुत अच्छा लगता है तो चलिए इसको बनाने के सबसे पहले एक अम्रूद ली हूँ मैं उसको अच्छे से साफ पानी से दो देंगे या उसको 10 मच के लिए पानी में दुबा के रख तो इसको बाष कर सकते हैं जर्ण Σब्देंस के ज़्याद के सब्सक्राइब हमां गर्वें की रूद ह certains गौत खाने में Walk उसको कश सब्सक्राइब ताकि कोई कटणा वचड़ा रेद वेख ना हो कॉई तक संसर सरे का सब्ड़ाप हॉदी ए符्ञन फटा वारी वारी नेग तो इसको जैसे आपको पीसेस पसंद है वैसे आप इसको काट लेंगे मैं यहां थोड़ा छोटा ही कट की हूँ अगर आपको बड़ा बड़ा पीस काट सकते हैं ऐसा नहीं है और सभी को अच्छे से काट लेंगे और यह जो अम्रूद है ना खाने में बहुत टेश्टी लगता है आप एक बार इसको बना के गरूद खाएगा आपको मजा आएगा अब यह जो अम्रूद है जो काट के रखे तो सब को उसमें रख लेंगे बॉल में बरतन में सब को एक बरतन में रख लेंगे इसमें मैं डाल रही हूं नमक नमक आप अपने स्वादा नों सारी डालिएगा और इसमें डालेंगे आधा चमच लाल मिर्स का पाउडर आधा टोडा शस technically टालेंगे जीर हां तो टोडा सा टालेंगे इसमें काली मिश्का पाउडर इसमें डालेंगे आधा नीबू का रस कि अधा यहां को तो स्थोर करा कि उसके रख तो मैं अधा फगन डाली ओं अप अगर नीबू ले रहे तो आधा यहां को यहां कोई सब आपके पास अचार हो ना घर में कोई सब आचार जो आपने खुद बनाया हो या फिर मार्केट का भी ले सकते हैं एक चमच उसको डालिएगा और सब को ना अच्छे से मेक्स करेंगे अभी वे इसकी खुजबू बहुत अच्छी आरी कितना टैंप्टिंग दिख रहा है तो होँद अच्छा इस बनाया है अच्छे मेक्स करेंगे तो थोड़ा सा इसको धकन से भी धग देंगे इसको अच्छे से हिलाएंगे ताकि अच्छे से मीक्स हो जाए और जो मसाला है न अगर वीडियो में आप नहीं होगे तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और कमेंट में जरूर बताएगा आपको वीडियो कैसा लगा में को तो बहुत अच्छा लगता है खाने में यह बहुत थी तीखा नुखटा नंकीन बहुत अच्छा लगता है आप एक पार इस पर ट्राइब जरूर करिएगा बहुत टेस्टी बनाएगा वाई